Good morning all of you, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही बढ़िया होंगे। आज की इसी वीडियो में हम लोग इंटरमीडिएट एग्जाम, जो भी छात्र एवं छात्राएं 2024 में बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं, यानी आपका एग्जाम मात्र दो महीना बचा हुआ है, इस दो महीना में पूरा मेहनत कर दीजिए। उसके लिए आज हम लोग Chemistry का, ठीक है ना, Chemistry का टॉप सत्तर महत्वपूर्ण Objective प्रश्न लेकर आ चुके हैं। ये आपके परीक्षा के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस सत्तरों क्वेश्चन को आपको रट जाना है, ठीक है। अभी तक आप कुछ भी नहीं पढ़े, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये वीडियो नंबर चार है, सेट नंबर चार है। इससे पहले हम तीन सेट का वीडियो डाल चुके हैं सत्तर सत्तर क्वेश्चन का। उस सभी सेट का सभी क्वेश्चन याद कर लीजिए, आपको गारंटी है कि आपके परीक्षा में एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा, ठीक है। सभी प्रश्न आप जरूर बनाकर आइएगा। सत्तर में से पैंतीस प्रश्न आपका श्योर है टकराएगा, ठीक है ना। सत्तर में पैंतीस ही प्रश्न बनाना होता है, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला प्रश्न क्या कहता है, एचसीपी इकाई सेल में परमाणुओं की संख्या कितनी होती है? जो हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग इकाई सेल में एटम की संख्या कितनी होती है, ये आपको बतलाना है। इसमें बारह होता है, याद रखिएगा बारह हो जाएगा। दूसरा प्रश्न आपका, देखिए आज लाइव क्लास होने वाला था साढ़े दस बजे, लेकिन क्लास, अ, इंटरनेट प्रॉब्लम बहुत हो रहा था, इसलिए लाइव क्लास नहीं हो पाया। नहीं तो प्रत्येक दिन साढ़े दस बजे से लाइव क्लास चलता है और शाम में सात बजे से, आज शाम में सात बजे चलेगा, ठीक है ना। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा ऑक्साइड, ऑक्साइड लौह चुंबकत्व प्रदर्शित करता है? देखिए लौह चुंबकत्व इनमें से दो, दो यौगिक है ना, दो कंपाउंड ऑक्साइड है, तो ये दोनों आपका क्या है, लौह चुंबकत्व को प्रदर्शित करता है, ए एवं सी दोनों, ठीक है ना। ए, ए लगाइएगा तो फिर भी सही है और सी लगाइएगा तो फिर भी सही है, ठीक है। तो ए और सी आपका दोनों सही है, ऑप्शन नंबर ए और सी दोनों सही हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए क्या है, बीसीसी इकाई सेल में मुक्त खाली जगह का प्रतिशत कितना होता है? बत्तीस प्रतिशत होता है, बत्तीस प्रतिशत, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है, पहाड़ों पर जल का क्वथनांक कम हो जाता है क्योंकि वह क्या होता है, वायुमंडलीय दाब कम होता है। प्रश्न है आपका, अगला प्रश्न देखिए क्या प्रश्न पूछा जा रहा है। प्रश्न है आपका, अगर एन घुल पदार्थ के मोल की संख्या तथा बड़का एन जो है कैपिटल एन घोलक के मोल की संख्या, तो घुल के मोल प्रभाज क्या होता है? देखिए मोल प्रभाज क्या हो जाएगा, घुल का मोल प्रभाज ये आपका छोटका एन यानी स्मॉल एन बट्टा capital N plus small N हो जाएगा, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी नंबर सही जवाब हो जाएगा। प्रश्न है आपका क्या है आपका, देखिए सी ए एन ओ थ्री का होल ट्वाइस का वन ऑफ गुणांक कितना होता है, रट लीजिएगा डायरेक्ट याद रखिएगा, तीन हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी नंबर सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एक मोल जिसका परासरण दाब तीन सौ केल्विन पर अ, जीरो दशमलव जीरो आठ दो एक वायुमंडल है, इस घोल का सांद्रण क्या होगा, इस घोल का सांद्रण कितना हो जाएगा, याद रखिएगा इस घोल का सांद्रण आ जाएगा आपका जीरो पॉइंट जीरो जीरो तीन तीन मोलल हो जाएगा। इसमें एक जीरो और आना चाहिए था, ठीक है ना, इसमें एक जीरो और होगा। ऑप्शन नंबर इसका क्या हो जाएगा डी, इसमें एक शून्य और लगा दीजिएगा। अगला है Z N, Z N, Z N two plus, C U two plus और सी यू, ये यह सभी क्या है, ये सभी क्या कहलाते हैं, देखिए ये सभी आपका क्या कहलाता है, डेनियल सेल कहलाता है, डेनियल सेल, ठीक है ना। चलिए अगला है, किसका ऑक्सीकरण विभव विभव सबसे अधिक होता है? ऑक्सीकरण विभव है ना, इनमें से चार चार गो में से किसका ऑक्सीकरण विभव है जो कि सबसे अधिक होता है? मैग्नीशियम का हो जाएगा। फैराडे का प्रथम नियम बतलाना है। फैराडे का प्रथम नियम क्या कहता है? एम बराबर ई सी टी, एम बराबर ई सी टी। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न है विद्युत रासायनिक तुल्यांक का मात्रक क्या होता है? इसका मात्रक होता है ग्राम प्रति कूलम, ग्राम प्रति कूलम। किस कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग तथा वेग स्थिरांक की इकाई समान होती है? शून्य कोटि की अभिक्रिया के लिए। प्रथम कोटि की अभिक्रिया का अर्ध आयु निर्भर नहीं करता है, वो किस पर नहीं कर, निर्भर करता है? तापक्रम पर ये निर्भर नहीं करता है, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। आप सभी से सिर्फ लाइक तो चाहिए, लाइक करने से कुछ नहीं होता है। अगर आप लोग लाइक करते हैं तो हम मोटिवेट होते हैं, आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करने की कोशिश करते हैं, वीडियो बनाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो लाइक जरूर क्या कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा प्यार दिखाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, NKK Official चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जो भी स्टूडेंट अभी तक नहीं किए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगला है रासायनिक अभिक्रिया H two plus I two बनाता है एच आई, इसका सम स्थिरांक क्या, सम स्थिरांक जो है ना ये के पी निर्भर करता है, तापक्रम पर निर्भर करता है। रासायनिक अधिशोषण अभिक्रिया एक ऐसी अभिक्रिया कहलाती है, याद रखिएगा ये रासायनिक या अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया कहलाती है। अगला है निम्नलिखित सबसे प्रबल लिविस अम्ल इनमें से कौन है? देखिए इसका नाम है बी आई थ्री, क्या हो जाएगा? बी आई थ्री। अगला प्रश्न देखिए, पाँच प्रतिशत केन शुगर जिसका अनुभार दिया गया है तीन सौ बयालीस, ये आइसोटोनिक है। एक प्रतिशत घोल एक्स के साथ एक्स का अनुभार कितना होगा? देखिए जब भी इस तरह से प्रश्न आता है तो एक फॉर्मूला याद रखिएगा, परसेंटेज वन, परसेंटेज वन बट्टा परसेंटेज, परसेंटेज टू, ठीक है, अब बराबर एक्स वन बट्टा एक्स टू, ठीक है ना, एक्स वन बट्टा एक्स टू, एक्स यहाँ पर अनुभार होगा, ठीक है ना। जिसे आपका परसेंटेज वन है तो पहला परसेंटेज इसमें वन कौन है? पाँच प्रतिशत, तो इस फार्मूला पर बैठा देना है पाँच प्रतिशत, नहीं लिखिएगा क्योंकि प्रतिशत प्रतिशत बाद में कट जाएगा, पाँच। अब फिर प्रतिशत टू बतलाइए, प्रतिशत टू दूसरा आपका है वन प्रतिशत, तो वो प्रतिशत प्रतिशत खत्म ही हो जाएगा, तो पाँच बट्टा वन बराबर। अब एक्स वन, एक्स वन का मान बतलाइए कितना है, एक्स वन आपका अनुभार है, पहला अनुभार है तीन सौ बयालीस, तो तीन सौ बयालीस लिख देना है। फिर बट्टा एक्स टू यानी इस एक्स का अनुभार, इस एक्स का अनुभार, इसका अनुभार मतलब निकालना, इसका निकालना है, तो एक्स टू को उस, इसी तरह छोड़ देंगे। अब देखिए क्रॉस गुना कर लीजिए, आंसर आ जाएगा। तो देखिए पाँच को एक्स टू से गुना कीजिएगा, पाँच एक्स टू हो जाएगा, तीन सौ बयालीस हो जाएगा गुना बराबर में। तो देखिए पाँच एक्स यानी एक्स टू का ये पाँच एक्स टू बराबर तीन सौ बयालीस, तो एक्स टू यानी एक्स बराबर तीन सौ बयालीस बटा पाँच भाग दे दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। भाग देने पर आपका आंसर कितना आ जाएगा बतला दीजिए। देखिए चौंतीस दशमलव दो आ जाएगा भाग देने पर, ठीक है। इस तरह से जब प्रश्न आता है तो इसी तरह बनाइएगा। टिंडल प्रभाव प्रदर्शित होता है, टिंडल प्रभाव प्रदर्शित किसमें होता है? देखिए वास्तविक घोल के द्वारा नहीं, देखिए विलयन में जो घोल होता है उसमें टिंडल प्रभाव नहीं पाया जाता है, क्योंकि उसका जो कण होता है ना बहुत छोटा है, घोल के द्वारा नहीं, क्योंकि घोल एक तरह से विलयन हो गया। कोलाइड के द्वारा होता है। देखिए कोलाइड का कण जो होता है ना वो विलयन से थोड़ा बड़ा होता है, तो इसके द्वारा टिंडल प्रभाव क्या टिंडल इफेक्ट जो होता है ना हो जाता है, तो प्रदर्शित जो करता है कोलाइड के द्वारा हो जाता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है आपका, ठोस सतह पर गैस के अधिशोषण के लिए लॉग एक्स बट्टा एम और लॉग पी के बीच ग्राफ रेखीय होता है। ग्राफ की ढलान यानी जो स्लोप होता है ये बराबर होता है लॉग किसके बराबर होता है, लॉग ये लॉग ये के के बराबर होता है, लॉग के के। अगला है निम्नलिखित में से कौन जिंक, जिंक का अयस्क इनमें से नहीं है? बॉक्साइट ये जिंक का अयस्क नहीं है, जिंक का बॉक्साइट जो है ना ये एल्युमिनियम का अयस्क होता है, ए एल जिसको एल्युमिनियम कहते हैं, ये बॉक्साइट एल्युमिनियम का अयस्क है। जिंक ब्लेंड आपका जिंक का हो जाएगा, जिंकाइट हो जाएगा, कैलेमाइन हो जाएगा, ये सभी आपका जिंक का अयस्क है, बट बॉक्साइट जो है ये एल्युमिनियम का अयस्क है, ध्यान में रखिएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या कहता है, अयस्क में उपस्थित अशुद्धि को कहते हैं, अयस्क में उपस्थित अशुद्धि को गैंग कहा जाता है। एल्युमिनियम का अयस्क भी तुरंत बतलाएं बॉक्साइट होता है। सिनेबार किसे कहा जाता है? एच जी एस को कहा जाता है। ओलियम का सूत्र क्या होता है जल्दी से बतला दीजिए, ओलियम का सूत्र क्या होता है? ओलियम का सूत्र होता है आपका H two S two O seven. क्या होता है ओलियम का सूत्र? H two S two O seven, ये ओलियम का सूत्र होता है। टीन का संकेत क्या होता है? टीन, टीन का संकेत होता है एस एन। एस एन जो है ना टीन को सूचित करते हैं एस एन से, ठीक है ना। जो पीरियोडिक टेबल होता है ना टीन एस एन से इसे सूचित किया जाता है टीन को। सल्फर डाइऑक्साइड का सूत्र क्या होता है? एस ओ टू होता है ये सल्फर डाइऑक्साइड। उजला और पीला फास्फोरस ये क्या होता है? ये अपरूप होता है, अपरूप, ठीक है। नाइट्रिक अम्ल तैयार किया जाता है, देखिए नाइट्रिक अम्ल जो तैयार किया जाता है ना ये ओस्टवाल्ड विधि के द्वारा तैयार किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी गैस एकल परमाणविक होती है? हीलियम हो जाएगा, हीलियम, ठीक है ना। अब प्रश्न देखिए, प्रश्न पूछा जा रहा है सी टू क्या कर रहा है, सी टू अणु में सिग्मा और पाई बंध की संख्या कितनी होगी? देखिए सी टू अणु में सिग्मा और पाई बंध की संख्या कितनी हो जाएगी, निकाल सकते हैं, आसान आसान है। देखिए सी टू अणु में सिग्मा और पाई बंधों की संख्या कितना हो जाएगा, बहुत आसान। देखिए सी टू है, जब यह कह रहा है सी टू तो ये डबल बॉन्ड के साथ जुड़ेगा, ठीक है ना। तो बतलाइए इसमें सिग्मा और पाई बंडों की संख्या कितने हो जाएगा। आपको हम बतलाएं डबल बॉन्ड जब रहेगा, डबल बॉन्ड रहेगा तो एक सिग्मा और एक पाई बॉन्ड होगा। जब देखिए सिंगल बॉन्ड जब रहता है, सिंगल बॉन्ड तो एक सिग्मा होता है, जब डबल बॉन्ड होता है तो एक सिग्मा और एक पाई होता है, जब ट्रिपल बॉन्ड होता है तो एक सिग्मा होता है और दो पाई होता है। तो देखिए इसमें डबल बॉन्ड है, एक सिग्मा और एक पाई होगा, ठीक है ना। अगला है चक्रीय मेटाफॉस्फोरिक अम्ल में पीओपी बंध की संख्या कितनी होती है? पीओपी बंध की संख्या तीन होती है। कितनी होती है? तीन। इस तरह से आप याद रखिएगा। देखिए पीओपी तीन गो तीन गो लेटर है ना तो तीन से याद रखिएगा, ठीक है ना। पीओपी बंध की संख्या कितने हो गया, चक्रीय मेटाफॉस्फोरिक अम्ल, बट या, याद रखना होगा, ठीक है ना। देखिए क्या है आपका एक्स ई एफ फोर की आकृति कैसी होती है? देखिए इसकी आकृति कैसी होगी, ये स्क्वायर प्लेनर होता है, वर्ग समतलीय होता है इसकी आकृति, ठीक है ना। अगला है कार्बनिक यौगिक में तत्व उपस्थित होना चाहिए कार्बन के साथ। अगला प्रश्न देखिए क्या है, एन ए टू क्या होता है dear, N A two S two O three plus I two, और यहाँ पर वाई के जगह खाली स्थान छोड़ दिया है प्लस एन ए आई। इस प्रतिक्रिया में वाई के जगह क्या भरा जाएगा, इसे चार ऑप्शन में से आपको बतलाना है एक ऑप्शन। सही जवाब हो जाएगा N A two S O S four O six हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी भरा जाएगा, सही जवाब हो जाएगा। सबसे प्रबल अम्ल इनमें से कौन है, H C L, H C L O four हो जाएगा, H C L O four. अगला प्रश्न है आपका, देखिए प्रश्न क्या कहता है, निम्नलिखित में से कौन नेस, नेसलर अभिकारक के साथ पीला या भूरा अवक्षेप देता है, इनमें से कौन है, उसका नाम है पोटेशियम आयोडीन। कौन सा नेस, नेसलर अभिकारक के साथ पीला या फिर भूरा अवक्षेप देता है, पोटेशियम आयोडीन यानी के आई हो जाएगा। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा प्रथम पंक्ति का संक्रमण तत्व नहीं है, इनमें से मैग्नीशियम आपका प्रथम पंक्ति का संक्रमण तत्व नहीं है। अगला है कॉपर सदस्य, कॉपर सदस्य है जो सी यू होता है, ये कॉपर इस, यह किस श्रेणी, यह किस पंक्ति का सदस्य होता है कॉपर, बतलाइए। तो पीरियोडिक टेबल से बहुत सारे क्वेश्चन पूछा जाता है। प्रथम संक्रमण श्रेणी का, प्रथम संक्रमण श्रेणी का, ठीक है ना। अगला है निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व कमरे के ताप पर, कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहता है, उसका नाम क्या है, उसका नाम होता है पारा, यानी कि एच जी होता है ना, इसको पारा कहते हैं, ठीक है ना, यानी मरकरी आप एच जी हो जाएगा आपका, क्या होगा, पारा हो जाएगा। अगला है C U S O four के घोल में लोहे का टुकड़ा डालने पर घोल का नीला रंग परिवर्तित हो जाता है, वह किस रंग में परिवर्तित हो जाता है, वह भूरे रंग में, भूरे रंग में, ऑप्शन नंबर सी नंबर सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न है आपका निम्नलिखित में से किस तत्व में फोर एफ ऊर्जा स्तर क्रमिक रूप से भरता है, तो सही जवाब हो जाएगा आपका लेंथेनाइड में, लेंथेनाइड में। निम्नलिखित जटिल यौगिकों में किसका अनुचुंबकीय आघूर्ण सबसे अधिक होता है, तो सही जवाब हो जाएगा C R H two O का होल सिक्स थ्री प्लस का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए नंबर सही जवाब हो जाएगा। C O N H three का whole six C L three किस प्रकार का ये जटिल यौगिक कहलाता है, ये उदासीन जटिल यौगिक है। देखिए अगर इस पर कोई चार्ज रहता है ना, उसके बाद धनायनिक और ऋणायनिक होता है, बहुत ही आसान है इसको पकड़ना। अगर देखिए अगर इस तरह से जो यौगिक दिया गया है ना, अगर इसके पावर मान लीजिए यहाँ पर प्लस लगा रहता तो वह धनायनिक जटिल यौगिक हो जाता है। अगर वह यहाँ पर माइनस लगा रहता है या फिर माइनस एक रहता, माइनस दो रहता है या दो माइनस ही रहता तो वह ऋणायनिक जटिल यौगिक रहता। बट अभी देखिए इसके पावर में यहाँ पर इसके यहाँ पर कुछ भी नहीं है, यानी जीरो है ना, तो इसीलिए उदासीन ये जटिल यौगिक है, उदासीन जटिल यौगिक। अगला है के three F E C N का होल सिक्स एक क्या होता है? देखिए ये एक आपका उपसहसंयोजक यौगिक है, उपसहसंयोजक यौगिक। अगला प्रश्न है K three C R O X O X का होल थ्री, होल थ्री में सी आर का उपसहसंयोजन संख्या कितना होता है? सिक्स हो जाएगा, इसमें सिक्स कितना हो जाएगा? सिक्स हो जाएगा। अगला देखिए उपसहसंयोजन यौगिक जो दिया गया है, इनमें निकेल का ऑक्सीकरण संख्या ज्ञात करना है। ऑक्सीडेशन नंबर क्या होगा? जीरो हो जाएगा निकेल का, क्या होता है? शून्य हो जाएगा। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा डियर? ऑप्शन नंबर बिल्कुल ए नंबर हो जाएगा। देखिए आसान है, अगर सी एन की संयोजकता अगर आपको याद है तो आराम से निकल जाएगा। और पोटेशियम की, पोटेशियम की जैसे भी निकेल का निकालना है ना, इसमें निकेल कौन है? एन आई, इसको एक्स मान लेंगे तो पोटेशियम की संयोजकता होता है एक का, ये लगा गुना लगा हुआ है चार, और फिर प्लस करते चलना है, एन आई को मान लेंगे एक्स, ठीक है, फिर प्लस सी एन का संयोजकता होता है माइनस, माइनस वन, तो माइनस वन का गुना कीजिएगा चार से तो माइनस चार हो जाएगा। तो यहाँ पर हम direct plus plus minus minus हो जाएगा, तो यहाँ पर हम डायरेक्ट माइनस चार लिख देते हैं और बराबर, ठीक है ना, ठीक है ना, बराबर में हम यहाँ पर लिख देते हैं माइनस चार और बराबर में देखिए यहाँ पर अगर प्लस रहता तो प्लस यहाँ पर एक लिखते, अभी प्लस नहीं है और यहाँ पर कुछ भी नहीं है, अगर माइनस रहता तो माइनस एक लिखते हैं, अभी कुछ भी नहीं है ना यहाँ पर, तो यहाँ पर जीरो लिखेंगे बाद में। तो चार प्लस चार प्लस एक्स माइनस चार बराबर कितना हुआ गया जीरो, तो चार में से ये घट गया जीरो, तो एक्स बराबर कितना हो गया, ये दोनों तो कट गया जीरो, तो एक्स बराबर कितना जीरो, तो इसकी उपस एक्स, एक्स, एक्स किसको माने थे? एन आई को, तो एन आई को एक्स माने थे, तो यही तो ऑक्सीकरण इसका ही तो निकालना था, तो जीरो हो जाएगा, ठीक है। कार्बनिक ठोस की शुद्धता का लक्षण क्या है? कार्बनिक जो ठोस है इसकी इसकी शुद्धता का लक्षण क्या होता है? इसकी शुद्धता का लक्षण याद रखिएगा, इसका गलनांक होता है। सामान्य सूत्र C N H two N plus two वाले यौगिक का नाम क्या होता है? देखिए ये इस यौगिक का नाम एल्केन नाम है, इसका क्या नाम है? एल्केन का सूत्र ही होता है आपका, क्या होता है? C N H two N H two N plus two, ये एल्केन का सूत्र होता है, ठीक है ना। और एल्कीन, एल्कीन का सूत्र होता है C N H two N होता है, C N H two N. और एल्काइन, एल्काइन का सूत्र होता है C N H two N H two N और माइनस टू, इसमें एल्केन वाला में प्लस टू और, और एल्काइन वाला में एल्काइन, एल्काइन वाला में माइनस टू, एल्केन वाला में प्लस टू और एल्काइन वाला माइनस टू और एल्कीन का C N H two N सिर्फ याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला, इथाइन में पाई बंडों की संख्या कितनी होती है? इथाइन में जैसे मिथ हुआ, इथ हुआ, मीथेन इथेन हुआ ना, तो इथ, इथाइन पूछ रहा है, एल्केन रहता तो इथेन रहता, अगर एल्केन ग्रुप का रहता तो ये इथेन रहता, अगर अगर देखिए एल्कीन ग्रुप है तो इथाइन है, जैसे मिथाइन, जैसे एल्कीन है तो इथाइन, एल्काइन यह है। अगर एल्काइन ग्रुप का रहता है तो क्या रहता है, जैसे इथ रहता है तो इथा, इथाइन रहता है, इथाइन, इथाइन। तो ये किस ग्रुप का है, एल्क-, एल्काइन ग्रुप का है, इथाइन, ठीक है ना। तो इथाइन हो जाएगा ये एल्काइन ग्रुप का। तो एल्काइन ग्रुप का आप सभी जानते हैं, एल्काइन ग्रुप जो होता है ये, ये त्रिभुज, ये जो रखता है ना, ये कि, अ, मिथ इथ दुगो कार्बन है, ठीक है। तो इसका हम पहले निकाल लेते हैं क्या इथाइन में पाई बंडों की संख्या क्या रहा है, तो ट्रिपल बॉन्ड है तो इसमें कितना हो जाएगा, दूगो हो जाएगा। कितना हो जाएगा डियर, दूगो। कितना हो जाएगा, दूगो पाई बॉन्ड की संख्या हो जाएगा। कितना हो जाएगा, दूगो पाई बॉन्ड की संख्या, ठीक है ना। देखिए इथाइन है ना, ये ट्रिपल बॉन्ड में आता है, ठीक है। एल्केन जो होता है, एल्केन वह सिंगल बॉन्ड में, एल्केन किस बॉन्ड में, सिंगल बॉन्ड में। एल्कीन जो आता है वह डबल बॉन्ड में, ये एल्काइन जो आता है ये ट्रिपल बॉन्ड में। तो ये एल्काइन ग्रुप वाला है ना, तो एल्काइन ग्रुप में तीन गो, अ, तीन गो बॉन्ड होता है, ट्रिपल बॉन्ड। तो जानते हैं ट्रिपल बॉन्ड में एगो सिग्मा रहता है और दो गो पाई रहता है। तो अगर हम आपसे पूछा है सिर्फ पाई बॉन्ड के, तो पाई बॉन्ड आपका दो गो हो जाएगा, ठीक है ना, समझ गए। ये एल्काइन ग्रुप का है, यानी इथाइन जो है ये एल्काइन ग्रुप का है, तो इसमें दो गो पाई हो जाएगा। अगर सिग्मा बॉन्ड पूछता है तो कितना होता है, एगो होता है, ठीक है ना। चलिए अगला देखिए, सबसे स्थिर कार्बोनिल कौन सा है, सबसे स्थिर कार्बन, अ, कार्बोनियम कौन सा है, इनमें से बतलाना है। तो सही जवाब आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन में बिल्कुल सी हो जाएगा, सी एस थ्री का होल थ्री, सी के पावर में आयन है, ठीक है ना, याद रखिएगा ऑप्शन सी हो जाएगा। अभिक्रिया जो ये दिया गया है, उत्पाद के रूप में क्या प्राप्त होगा, उत्पाद के रूप में C H two double bond C H two प्राप्त होगा। निम्न में से कौन मिथॉक्सी मीथेन का इनमें से सूत्र होता है, C S three, C S three O C S three, ये जो है ना मिथॉक्सी मीथेन का सूत्र है। मिथॉक्सी मीथेन का सूत्र इनमें से कौन हो जाएगा, C S three O C S three. Gills, glycerol का सामान्य सूत्र क्या होता है, जो ग्लिसरॉल होता है ना, ये चार ऑप्शन जो दिया गया है इसमें से ग्लिसरॉल का सामान्य सूत्र इनमें से कौन हो जाएगा, सही सूत्र हो जाएगा आपका C H two O H, C H two O H, उसके बाद नीचे में बॉन्ड लगाकर सी एच ओ एच, फिर नीचे में बॉन्ड लगाकर सी एच टू ओ एच। बहुत ही आसान है, देखिए C H two, C H two O H, फिर इसके नीचे में C H, C, C H, C H O H, फिर इसके नीचे में सी एच टू ओ एच, बीच में खाली याद रखिएगा सी एच ओ एच होता है, ठीक है ना। ये ग्लिसरॉल का सामान्य सूत्र होता है। अगला प्रश्न है आपका, देखिए प्रश्न क्या पूछ रहा है, इथेनॉल को सांद्र ग-, सांद्र गंधक अम्ल की अभिक्रिया में 170 डिग्री सेल्सियस पर गर्म करने पर प्राप्त क्या होता है, जिसको इत-, इथीन प्राप्त होता है, इथीन से मिथ-, मिथी, मिथीन हुआ, इथीन, एल्केन, एल्कीन हुआ, तो मिथीन हुआ, इथीन हुआ, वही ये आपका एल्कीन ग्रुप का है ना, तो एल्कीन ग्रुप में तो मिथ इथ हुआ तो इथीन हो जाएगा, इसमें इथीन आपका सही जवाब। अगला इथाइल एसीटेट एवं C H three M G B R प्रतिक्रिया करके क्या बनाता है? ये प्रतिक्रिया करके थ्री डिग्री अल्कोहल बनाता है, यानी तीन डिग्री अल्कोहल बनाता है। मोनोहाइड्रिक अल्कोहल का सामान्य सूत्र क्या होता है? मोनोहाइड्रिक अल्कोहल का सामान्य सूत्र क्या होता है? C N H two N plus one O H. याद रखिएगा, देखिए अल्कोहल है तो ओ एच रहबे करेगा लास्ट में, तो मोनोहाइड्रिक याद रखिएगा C N H two N plus one plus one O H, ठीक है ना, प्लस प्लस वन ओ एच, ठीक है ना। ये मोनोहाइड्रिक अल्कोहल का सामान्य सूत्र है। अल्कोहल का क्रियाशील मूलक ओ एच होता है ना, तो मोनोहाइड्रिक के लिए सिर्फ याद रखिएगा C N H two N अब प्लस में वन प्लस वन ओ एच अल्कोहल के लिए C N H two N plus one O H, ये मोनोहाइड्रिक अल्कोहल का सामान्य सूत्र होता है। अगला कीटोन का सामान्य सूत्र क्या होता है? आप सभी जानते हैं कीटोन का सामान्य सूत्र, इसको double bond, double bond O से करते हैं तो एक ये आपका हो जाएगा कीटोन का सामान्य सूत्र, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। प्रतिक्रिया जो ये दिया गया है, ये जो अभी अभिक्रिया ये जो दिया गया है ना, इस प्रतिक्रिया में अभिकारक यहाँ पर ये किसकी उपस्थिति में अभिक्रिया हुआ है सो ये प्राप्त हुआ है, बतलाइए। ये जो किसकी उपस्थिति L I A L H four की उपस्थिति में यह अभिक्रिया हुआ है। सही जवाब ऑप्शन नंबर क्या होगा, बी नंबर हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए नहीं डियर, देखिए ये एल ई ये नहीं, एल आई ए इस यह गलत हो जाएगा, इसकी उपस्थिति में नहीं हुआ है। देखिए यह हुआ है आपका सोडियम टेट्राबोरेट, ये आपका N A H N A B H four की उपस्थिति में यह अभिक्रिया हुआ है। ऑप्शन नंबर आपका सी सही जवाब होना चाहिए, ठीक है ना। तो सही जवाब क्या हो जाएगा, सी नंबर। अगला है, निम्नलिखित में से कौन केनिजारो प्रतिक्रिया से होकर गुजरता है? केनिजारो प्रतिक्रिया से होकर गुजरता है H C H O, H C H O. अगला है फॉर्मल एल्डिहाइड को एन ए ओ एच के विलयन के साथ गर्म करने पर प्राप्त क्या होता है? देखिए तो, तो प्राप्त क्या होता है, तो इस ये जो प्राप्त होता है ना डियर, ये प्राप्त होता है आपका मेथिल एल्कोहल प्राप्त होता है। निम्नलिखित में से सब कौन प्रबलतम भस्म है? प्रबलतम भस्म इनमें से कौन है? सी एच थ्री का होल ट्वाइस बंद एन एच हो जाएगा। अगला है C H three S C H two N H two को क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है, जल्दी से बतलाइए, इसे कहा जाता है इथाइल एमीन कहा जाता है, इथाइल एमीन। इथाइल एमीन का सूत्र क्या हो जाएगा? C H three C H three C H two N H two, C H three C H two N H two, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। निम्नांकित अभिक्रिया का प्रमुख प्रतिफल इनमें से कौन हो जाएगा? C six H five N H two हो जाएगा, ठीक है ना। क्या हो जाएगा? सी सिक्स ये हुआ जो ना, ये इसके अब, इसके बाद प्राप्त क्या होगा? C six H five N H two प्राप्त होगा, ठीक है ना, याद रखिएगा। सही जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला पॉलीथीन एक है, पॉलीथीन एक क्या होता है? ये आपका ताप सुघट्ट प्लास्टिक है। प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन आ, कौन से बहुलक का बहुलक, निम्नलिखित में से कौन सा, देखिए प्रश्न गलती है, लिखना चाहिए निम्नलिखित में से कौन संश्लेषित बहुलक का उदाहरण है। यह क्वेश्चन थोड़ा छूटा हुआ है। निम्नलिखित में से कौन संश्लेषित बहुलक का उदाहरण है? तो ब्यूना एस हो जाएगा, ब्यूना एन और ब्यूना एस आपका सही जवाब हो जाएगा। ब्यूना एन नहीं है, ब्यूना, ब्यूना एन और ब्यूना एस संश्लेषित रबर का उदाहरण है, याद रखिएगा। कार्बोहाइड्रेट जिसे और जलांशित नहीं किया जा सकता है उसका नाम क्या है? ओलिगोसेकेराइड। ओलिगोसेकेराइड। सुक्रोज का सूत्र क्या होता है? सुक्रोज का सूत्र होता है सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह। सुक्रोज यानी क्या हुआ? ये आपका चीनी हुआ, यही तो चीनी का सूत्र है ना, चीनी ही आपका सुक्रोज है, तो सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब देखिए अगला प्रश्न, अमोनिया जो होता है ना एन एच थ्री, ये क्या करता है? आंध्र लाल लिटमस पत्र को किस रंग में बदल देता है? लाल को बदल देता है किस रंग में? लाल को बदल देता है नीला रंग में। कि किस रंग में? नीला रंग में लाल को बदल देता है। अगला है मानव शरीर नहीं उत्पन्न करता है, जो मानव शरीर ये उत्पन्न नहीं करता है, ये विटामिन को उत्पन्न नहीं करता है, ठीक है ना। चलिए अगला है आपका क्या सही जवाब हो जाएगा सी। अगला है प्रतिजैविक जिसका प्रयोग टाइफाइड के निदान में किया जाता है उसका नाम क्या है? उसका नाम है क्लोरो, क्लोरोमफेनिकॉल। टाइफाइड के निदान, वह प्रतिजै-, प्रतिजैविक जिसका प्रयोग टाइफाइड के निदान में किया जाता है उसका नाम है chloramphenicol. Chloramphenicol option number B हो जाएगा। बतलाइए आपको वीडियो कैसा लगा है, अच्छा लगा तो एक बार लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों को जरूर शेयर कर दीजिएगा। और आज फिर शाम सात बजे लाइव क्लास आने वाले हैं। आज इस, अभी सुबह साढ़े दस बजे नहीं हो पाया क्योंकि इंटरनेट बहुत प्रॉब्लम हो रहा था, इसीलिए, ठीक है ना। तो चलिए इस वीडियो को सही, आज के लिए इतना ही रहने देते हैं, फिर मिलते हैं हम लोग नए वीडियो में। सभी स्टूडेंट वीडियो को जितना भी प्रश्न बतलाए हैं याद कर लीजिएगा, ठीक है। ये सेट नंबर चार था, सेट नंबर चार खत्म हो गया, अब पांचवा सेट शाम को कर लेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही।